ये छोटे छोटे टिप्स अपनाएं, तनाव से हमेशा के लिए मिल जाएगा छुटकारा। आइए जानते हैं। नंबर एक, पुरानी प्यारी फ़ोटो देखें। उन फ़ोटो या वीडियो पर वापस जाएं जिनसे आपको खुशी हुई। ये आपके द्वारा इंजॉय की गई छुट्टियों के वीडियो से हो सकता है। अपने दिमाग को अच्छे विचारों की आदत डालें। इसे 10 सेकंड के लिए दिन में तीन बार करें। नंबर दो, चार की गिनती एक सांस लें। चार की गिनती तक सांस रोकें और फिर चार की गिनती तक सांस छोड़ें। ये चार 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 टेक्निक है और यदि आपको चिंता का दौरा पड़ रहा है तो ये श्वास व्यायाम मदद करेगा। नंबर तीन, आंखें बंद करके सोचना। जब आप तनावग्रस्त हों तो अपनी आंखें बंद कर लें। ये आपको नकारात्मक कल्पना को रोकने और विचार की अधिक केंद्रित श्रृंखला पर वापस आने में मदद करेगा। नंबर चार, ज्यामितीय डिज़ाइन वाली वयस्क रंग भरने वाली किताबें मन को शांत करने और तनाव को कम करने में मदद कर सकती हैं। ये फोकस दोबारा हासिल करने में भी मदद कर सकती हैं। नंबर पाँच, आप अपनी खुद की देखभाल करके भी तनाव को दूर कर सकते हैं। इसके लिए बाहर टहलने जाएं, एक अच्छी किताब पढ़ना, रोज़ाना व्यायाम करना, अपने लिए भोजन तैयार करें, बिस्तर से जितना दूर हो सके उतना दूर रहें, मालिश करवाएं, अपनी हॉबी पर काम करें, परफ्यूम का इस्तेमाल करें, रोज़ाना योग करें, खुद को व्यस्त रखें, दोस्तों के साथ समय बिताएं, अपनी समस्या के बारे में चर्चा करें, अपनी समस्या का समाधान खोजें, धार्मिक स्थल पर जाएं, ध्यान लगाएं, अपनी पसंद का संगीत सुनें। नंबर छः, जब आप अत्यधिक चिंतित महसूस कर रहे हों तो अपनी समस्याओं को लिखना शुरू करें। ऐसा करने से आपको स्थिति को ध्यान से देखने में मदद मिलेगी और आप उचित समाधान ढूंढ पाएंगे। नंबर सात, सुबह के कार्यों की लिस्ट बनाएं। इससे भी बेहतर ये होगा कि आप सुबह ही कार्यों की सूची बनाने की आदत डाल लें ताकि हाथ में आने वाले सभी कार्यों के बारे में आपकी चिंता कम हो सके। यह आपको दिन भर के लिए अधिक व्यवस्थित तौर पर तैयार महसूस कराएगा। नंबर आठ, जो काम सिर्फ आप ही कर सकते हैं उसे पहले ही ख़त्म कर लें। ये मत सोचें कि बाद में करेंगे, क्योंकि आप बाद में करें या पहले करना आपको ही है।
नंबर नौ, जिस वजह से Tension है उस समस्या को सुलझाने का प्रयास किया जाए और यदि कोई बड़ा नुकसान हो गया तो उस नुकसान के असर को कम कैसे किया जा सकता है, इस पर विचार करके ठोस कदम उठाए जाएं। नंबर दस, अपने अच्छे दोस्तों या पारिवारिक सदस्यों के साथ समय बिताया जाए। हम भागदौड़ और Tension में अपनों का साथ हम खोते जा रहे हैं। नंबर ग्यारह, Tension की जड़ को कभी अपने दोस्तों से शेयर कर लेना चाहिए और मशवरा भी ले लेना चाहिए। सलाह लेने में कोई हर्ज नहीं, शायद कोई रास्ता निकल आए। तो ये थे Tension को दूर रखने के कुछ उपाय। उम्मीद है आपके काम आएंगे। Thanks for watching.